हामी चाहे आज़को विडियो मा inverse circular function या अन्ट इर्गनोमेटिक के questions को X size start गर देशाम X size 8.1 तब अर्वर सब्कोई जनाला हर्दीक स्वागाच्छा तब अर्वर हर्दी हुनुँछ B.S.A.K.D.M.N.P.L. YouTube चाला लाफ फर्स्ट मा question के बन्चा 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 अर्वर दा फालोईंग विडाउट विजिंग टेबल बन्चा question बन्चा येस्टो देआचा येसको ब्यालू फाइन आट गर नोच बन्चा sin inverse 1 ये बन्चाए sin कतिको ब्यालू चाहिए 1 हो बन्चाए कतिको ब्यालू πय ब्यालू 2 को ब्यालू 90 degree को ब्यालू ये बन्चाए बन्चाए sin inverse minus 1 upon 2 बन्चाए तेशको लागी चाहिए इसको फर्मूला था होना परे sin inverse minus x बन्चाए कति हो ये चाहिए यहाँ चाब पक्का minus sin inverse 1 upon 2 अब साइन कतिको ब्यालू चाहिए 1 upon 2 हो इस बेरी सिंपक पाई बाई 6 को ब्यालू इस इस आवर अंसर ये चाहिए कोईशन नमर सी है नूस cos inverse square root 3 upon 2 minus अब ये चाहिए अब ये चाहिए पाट अथा होना पर cos inverse minus x बन्चाए कति हो ठाक कर फर्मा अथा होना पर pi minus cos inverse x हो ये x बन्चाए square root 3 upon 2 अब पाई माईनस cos कति को ब्यालू square root 3 upon 2 इस बेरी सिंपल pi by 6 को ब्यालू cos 30 को ब्यालू square root 3 upon 2 अब ये लाई सिंपलिफाई गरे बनी उन्चा 5 pi upon 6 तेस ताई एफ नमर को एफ नमर को क्वेशन केशा बने arc 10 minus 1 upon square root 3 यार नेरा arc लेखा चानी arc यो बने आपनी 10 inverse नहीं बने आपनी 10 inverse नहीं बने आपनी 10 inverse minus 1 upon square root 3 नहीं बने को हो अब फेरी 10 inverse minus x लाई क्ये लेखना शकीन थे minus 10 inverse x मुले यो फर्मुला कसरी समझेना शकीन चा मुले मा जाले सिकाई साक्या चू वीडियो लिंक दिस्क्रिप्शन मा राह दिने चू अब 10 inverse 1 upon square root 3 चानी 10 कती को बैलो चाहिए 1 upon square root 3 10 30 को बैलो इस पाई बाई 6 दिस आवर एंसर ला तेस्टे question number 2 express each of the following in terms of x बन चा याने रा cos 10 inverse x देखो चा अब ख्याल कानाटाईस यदि cos cos inverse x वाने क्ये लेखना मिल थे हो x लेखना मिल अथा cos inverse cos cos x वाने क्ये लेखना मिल थे हो x लेखना मिल थे अब यो 10 inverse x को थाण मा, cos को inverse function आफ़ना पह बाला यासला हमी in terms of x लेखना मिल जा आए तेशब मेले यहला है सपोज गरे 10 inverse x equals to theta बना है x equals to 10 theta अब आहेमला है 10 रो cos correlation चाहिए हो किना बने यो 10 लाइकान लई जानी हो cos को inverse function तीर लई जानी हो यो चे डिफ्रेंट टेखनीक होना सक्छा मेले योटा टेखनीक अपना है cos theta equals to k लेखना सक्छा 1 upon sec theta फेरी sec theta रा 10 theta को रिलेशन होन्चा नी सजीले इना बली 1 plus 10 square theta बना है sec square theta हो sec theta बना है square root 1 plus 10 square theta याने रा cos रा 10 को रिलेशन आई पोगयो अब यहाँ 10 theta बना है तो क्या इपोगया चा x 1 plus x square 10 theta को ठाहमा x राखियो अब theta cos 2 cos inverse 1 upon square root 1 plus x square अब यह theta बना है तो क्या सपोज गाया थें हमले 10 inverse x होई ना रा तेस्वाइ 10 inverse x को ठाहमा के लेखना सक्क्यों मजाली लेखना सक्क्यों यह कुरो cos cos inverse 1 upon square root 1 plus x square तेस्वाची cos रा cos inverse रिमूब होन्चा एत्ती मात्री पाइके राँचा तेस्वाइ एसको expression in terms of x sin यह होन्चा एसको लागी थोरे मेहत गारना पर्यो basic trigonometry देखीको concept होना पर्यो लात्यस्ते दी नमर को question है नुस्ता मैले चाहिए easy question लगया चु जते गिला पनी कीना गारा question गरना होने रा याने रा cos रा sin चा येदी sin sin inverse x बाई पनी x बाई आन्छा cos cos inverse x बाई पनी x बाई आन्थे हो तरत्यस्तो चैना function चैंडिफ्रेंट चान तेस्वाइ यो sin inverse x लाई in terms of cos inverse x लाई जाना परे फर्मूला हमला है थाचा मजा आले sin inverse x equals to cos inverse square root 1 minus x square बाई चा हमला है conversion को फर्मूला ठ्यकाई था थे रहा हमला है सजिले हो इक्वेशन अरुको पनी येदी conversion को ठ्यकाई फर्मूला थाचा बाई हमें direct use गारना पनी चाकिन चा येदी था चाहिन बाई बाला यो process फ़लो गारनी होई अब तेस बाची कोस रो कोस inverse रिमूब भाहाल चा बाया की रहान चा येदी तेस बाई s को in terms of x को expression चाहिए येस तो हांचा ये answer होंचा ला तेसली question number g cos to cot inverse x येशला in terms of x express गारना पनी चा मुली क्या गरे cot inverse x लाई theta सपोज गरे x equals to cot theta अब यानेर चाहिए cos to cot inverse x लाई तो हमले theta सपोज गरे याथिं तेस बाई cos to theta बाया हमले cot theta को चे यालू थाचा बनी cos to theta in terms of cot theta येदी फर्मूला थाचा बनी तो company value multiple angle formula मा हमले class 10 मत पड़ी सखेया चाहिए याखुरा उन्च के cot square theta minus 1 divided by cot square theta plus 1 कर theta को बहलो कथी सपोज गरे याथिं x x square minus 1 divided by x square plus this is the expression of this term in terms of x अत्यस्ते question number 3 evaluate each of the following using table if necessary बन्चा करे sin cos inverse 3 upon 5 चाहिए sin sin inverse x equals to x1 येदी यो x से खाँ परे बहने sin को range मा परे बहने मात्रे ये सो बाई अब याने रहना नोस्ता यो cos inverse 3 upon 5 लाई चाहिए sin inverse को फम्मा लगनो परो किना बने येस तो sin sin inverse बहने योता remove होंचा नी तही काने ले गरदा येसको तो formula था चाहिए cos inverse x को formula के होंचा इन टर्म सब sin चाहिए sin inverse square root 1 minus x square तेस तही sin inverse x equals to cos inverse square root 1 minus x square होंचा अब यहने लेखे मेले sin inverse square root 1 minus x square बहने अपन 5 को बहने स्काहिए 9 अपन 25 अब यहलाई सिम्प्लिफाइ गरदा होंचा 16 अपन 25 होंचा करे त्यों बनाए square root 16 अपन 25 बनाए 4 upon 5 अब ख्याल गन्यों सही यो 4 upon 5 sin को range था कती हो minus 1 to 1 हो एसमा पड़शा यो 4 upon 5 मजाले पड़ा 1 बनाश्यान हों तेस अब लेखना सखेंचा मजाले 4 upon 5 तेस्ताई बीन नमार माचा क्ये द्याचा बनाए cos arc cos 2 upon 3 बनाचा अब यरुनुस्त यो arc बनाचाई cos cos inverse 2 upon 3 हो cos को range बनाचा कती हो minus 1 to 1 होनी पड़शा 2 upon 3 minus 1 देखेंचा मजाले पड़शा तेस वा हम्रों डारेक्टर यांचा 2 upon 3 तेस्ताई c नमार मा क्ये बनाचा बनाचा बनी arc 10 बनाचा ते बनाचा 10 inverse 10 by upon 6 हो अब 10 inverse को range काती open interval minus pi by 2 देखें pi by 2 ठीक छा तेस्ताई यो pi by 6 पड़शा यो pi by 6 पड़शा तेसको यांचा 5 by 6 लातेस्ताई question नमार D sin 10 inverse 3 upon 4 चा यांचा यांचा येदी sin inverse something something लेखना सक्क्यों बने हम्रों यांचार आई हाल्चा तेसाओ वाई 10 inverse 3 upon 4 को relation काहा कोजनों परनेचा sin inverse something something संगा कोजनों परनेचा तेसको लागी सपपोज गरे 10 inverse 3 upon 4 चा यांचा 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 sin को relation साहिए आई तेस वाई 10 तीठाला मुले चेंज गरें square root 1 minus sin square theta ठीक चा अब मुले येला cross multiplication करें यहनेर जाए 3 यो टर्म आयो 4 times sin theta येता आयो squaring गरें बोद साइड मा 3 को square 9 बहिए आंचा येसको holy square आयो बनेचा येसको square root गाए यो 4 square 60 sin square theta अब यानेर चें मुले bracket ये ब्राकेट येपन गरचू 9 minus 9 sin square theta होंचा यानेर चें minus 9 sin square theta आशा ने तेला right hand side मुले यांचा यो like term यो संगल चा याट होंचा 25 sin square theta येता बाके रांचा 9 तेहले है मुले येसमा साइ sin square theta equals to 9 upon 45 आयो sin theta equals to square root 9 upon 25 बनात्यों चें 3 upon 5 हो क्यारी तेशबसी theta को value चाहिए sin inverse 3 upon 5 theta बना क्यों के सपोज गर आतिमा हमले 10 inverse 3 upon 4 तेशबसी हमले 10 inverse 3 upon 4 को ठामा के लेखना सक्क्यों sin inverse 3 upon 5 तेशबसी sin sin inverse चाहिए रिमूब बही आलचा बाके रांचा 3 upon 5 दिस इस आवर यांचा एदी हजोर अरलाई चाहिए sin रा 10 correlation एदी expression of sin in terms of 10 एदी यादछा बनी यहीन एरा formula लागाया रहा simply अगाड़ी गर याथी मिने हमले तेशरी मध्जाले शर्प गाना सकेंचा तेशबसी चाहिए sin inverse simply 1 by की रांचा sin inverse 1 बने कती sin कती गोई व्यालू चाहिए 1 हांचा दिस इस पाई बाई 2 दिस आवर यांचा लग तेश्ताइ question number 4 ए नमार माचाई 2 cos inverse x equals 2 cos inverse 2 x square minus 1 योचे proof गरनू परने चा मैंले क्ये गर्चो बने cos inverse x लाई theta सब्पोज गर्चो तेशबसी x equals 2 cos theta होंचा अब माँ जान्चू rhs बाट मैंले कीना rhs लगे बने 2 बाट सानुमा लगना सजीड़ोगला बने रही मुल्टिबल एंगल फर्मुला मा हैंदे पडिशाके आसम तेवाने cos 2 theta को फर्मुला हो देश्पची cos inverse cos 2 theta छान्य यो cos inverse cos 2 theta छान्य यो cos inverse cos 2 theta बने के थियो cos inverse x 2 cos inverse x यो चाहिए lhs प्रूट लत्यस्ती question number b 3 cos inverse x e cos 2 cos inverse 4x cube minus 3x मुले चैं cos inverse x लाए सपोज गरें theta बने रही x e cos 2 cos theta फेरी मले rhs लगे कीना बने ठुलो बाट सानुमा जाना सजीलो हुँँचा की बने रही cbeata rhs मा सकनून छा पने मिजाले चैंना सकनून से- समले rhs कॉस inverse 4 x ा क्यू व्यालोटा कथी हो cos theta तो यो cos3 theta minus 3 x कॉ बैलोटा कथी हो cos theta कैं संतनुमा फो cos 3 theta , 3 theta , правильно ठिक silicon Doing the sot deed andери cos inverse omega 2 baş्या बाय की रहां चे लाहा थेओ 3 times theta को ब्यालू चाहिए कती हो theta को ब्यालू चाहिए हो cos inverse x cos inverse x this is our LHS root लग ठाक काई यह सरी यह question prove गरना ट्राइ गरना हुशता यह दी prove भायो बनी comment box मा yes लेखना हो लाइदा लग यह सरी question number g cos bracket sin inverse u plus cos inverse v cos to v times c square root 1 minus u square minus u times c square root 1 minus b square यह solve गरने different technique आरूशन त्यों मध्धिमा मुईले चाहिए यह सरी solve गरेड़ा कोशो sin inverse u equals to a suppose गरियो cos inverse b cos to b तेस वह है u equals to sin a b equals to cos b अब क्ये गरना पर बनी sin a को ब्यालू आको चाहिए cos a को ब्यालू जेकी आलाब ना cos a बनाए चाहिए square root 1 minus sin square a हो यह कीना जिखने तब एकसिन पची काम लागने वाला चाहि अब यह cos यह बी चमा प्लस चाहिए तेस वह एस तो प्लस वाला ही फार्मुला लगना पर चाहिए cos a plus b को फार्मुला लगने cos a plus b को च्टो cos a cos b minus sin a sin b cos a minus b वाला फार्मुला लगने लाब तेस पचे हमें इन एर को ब्हालू रिप्लेश कर सम cos a को ब्हालू square root 1 minus u square शुरू मैं जिख्या फाइदा यह बहो नात्र आता जिखनो पर्ते हों यह कीना बने हैम लाए तो sin a को मत्रे ब्हालू था था थिओ cos b को ब्हालू चें b sin a को ब्हालू चें u तेस पचे sin b को ब्हालू square root 1 minus b तेस पचे cos as it is a बने कती सपोज गर्या थिम sin inverse u b बने कती सपोज गर्या थिम cos inverse b एता को टम थोरे मिलाए दें मिले बिला अगरी लेखे square root 1 minus u square as it is minus u यह टम as it is यह चें प्रूग लग तेस्ते question number l हेर नो 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z equals to 10 inverse एस तो एस तो प्रूग वार्नो पार्ने चा यहाँचे तीन वोटा term आको छानी एस मां sin वाला पनी सोदना सक्षा तेस्ते cos वाला पनी सोदना सक्षा तीन वोटा term आको बेला के गरनी पहला एसरी सपोज गर दे जानी अब इस वाटा x को ब्यालू 10a y को ब्यालू 10b z को ब्यालू 10c अब यहाँ फर्मोला लग दाखे दी कसरी लगनी बनी एसरी नही लगनी 10a plus b plus c तेस्ते यहाँचे साइन को term आए बनी sin a plus b plus c cos को term आए बनी a plus a plus b plus c तेसरी नही लगनी अब यही तीन वाटा different एंगल को sum देखे बनी यही डायरेक्ट ए फर्मोला याच्छा बनी तो मजाले लाउना सक्क्यों मला याच्छा ना महिली क्ये गर्चा बहनी इनी दुई वाटा एंगल लाई चाए यहाँटा मान्चो पहला c लाई चुट्टे मान्चो मतलब 10a plus b a बहना चाए a plus b b बहना चाए c ख्याल गर्नूस 10a plus b तेस वाई 10a plus 10b डिवाइड बाई 1-10a 10b अथवा b plus c लाई उटा मनने a लाई चुट्टे माने पनी होन्छ अब फेरी 1- यहाँपनी 10a plus b को फार्मला लगान परिते वाने 10a plus 10b divided by 1-10a 10b times c a z अब तेस पच्यामी ब्हालो रिप्लेश करचां 10a बहना x 10b बहना चाए y 10c बहना चाए y 10c बहना चाए z हो तेस वाई x plus y divided by 1 minus xy plus z divided by 1 minus x plus y divided by 1 minus xy times z एक कुरा लेके मिले याश मा अब यहाँने रा सिंप्लिफाई चे अली राम रो संगा बुल्णोस मिले पहला numerator को मात्रे सिंप्लिफाई गरचो LCM लगे बनी यो k बन्छा बनी x plus y यो टर्म ता यो संगा times होना जान्छा z minus xyz divided by क्यो होन्छा 1 minus xy ठीक्छा यो मात्थिको टर्म चे यहाँने राम लेहा च्वाई तेस्ते यो denominator को सिंप्लिफाई गरदा यो z बने आता SLM मात्रे times गरने हो अब यहाँ एदी 1 लागे बनी यो 1 minus xy चे यहाँने राम चा अनि minus z ले यही दोटे टमाई times होन्छा minus zx minus zy होन्छा 1 minus xy चे यहाँने राम चा divided by 1 minus xy होन्छा यहाँ पनी 1 minus xy थेओ डिभाईड मा डिनोमिनेटर मा पनी 1 minus xy थेओ बनी योरो योट्टम ते कैंसेल आउट होहाँन्छा मैले लेखशू x plus y plus z minus xyz divided by 1 minus xy minus xz minus zy अब याँने रा यो 10 छानी उताला इजान्छो inverse बनाऊना परे देलाई अब तेस पसी यो 10 लाए उताला गेरा inverse बनाऊ सम अनि a कोठ हामा 10 inverse x, b कोठ हामा 10 inverse y, c कोठ हामा 10 inverse z यो 10 उताला गारा inverse बो 10 inverse ये टर्म सार दियो भने हम्रोचे प्रूफ कम्पलेट बायो लग तेस्ते क्वेशन नामार M sin inverse 4 upon 5 plus sin inverse 5 upon 13 plus sin inverse 16 upon 65 because to 5 by 2 प्रूफ गार्नोस बाँचा अब ये समा योई equals to a सपोस गरियो योई equals to b सपोस गरियो योई equals to c तेस बाए 4 upon 5 because to sin a 5 upon 13 equals to sin b 16 upon 65 because to sin c अब यह sin a आए कोसे चाहिन चाहिन लाए कोसे को फर्मूला चाहिन square root 1 minus sin square a होनी sin square a भने 5 upon 5 को whole square ते भने 16 upon 25 ये लाई सिंप्लिफाइगर भने आँँश square root 9 upon 25 ते भने 3 upon 5 तेस ते sin b चाहिन cos b चाहिए square root 1 minus sin square b फेरी s को whole square भने 25 upon 169 ये लाई सिंप्लिफाइगर गरदा हमसे ये ती 12 upon 13 तेस ते cos c चाहिए square root 1 minus sin square c s को whole square गरदा चाहिन ये लाई सिंप्लिफाइगर गरदा ये लाई सिंप्लिफाइगर गरदा ये ते याँँच अब हमी question एरम तो याँचे eder a plus plus sin चाहिन तेसम लाई लगने परे sin a plus b plus c वाला फर्मूला तीन वराटा टंब सानी sin a plus b plus c अब तेसम ऐले सलाई ये उताइगल माना च्चू a plus b लाइवटा अंगल एसलाई उताइगल माना च्चू तेसम ए sin a cos b plus cos a sin b पहरे तेस्पची sin a plus b को फर्मना लाग्यों sin a cos b plus cos a sin b यो cos c as it is, तेस्पची cos a plus b को फर्मना लाग्यों cos a cos b minus sin a sin b times sin c अब क्या बढ़चु, मा यो सब पई को ब्यालू रिप्लेस गर्चु, सब को ब्यालू याई मिशंगा छा sin a को ब्यालू 4 upon 5 cos b को ब्यालू 12 upon 13 plus, तेस्पची cos a को ब्यालू येती sin b को ब्यालू येती cos c को ब्यालू येती तेस्पची cos a को ब्यालू येती cos b को ब्यालू येती sin a को ब्यालू येती sin b को ब्यालू येती sin c को ब्यालू येती अब याने रख यह चाहिं 13,5 जा 65 होंच 12,48 यह स्कोर यह स्कोर डिनोमिनेटर सेम होंचा नहीं तेस अब 65 चाहिए LCM होंचा माती पटी 12,48 5,3,15 टेक्छा बायरोको टर्म एज इस प्लस अब यह पनी 13,5 जा 65 13,5 जा 65 दिनोमिनेटर सेम छा LCM होंचा 65,2,3,36,4,5,25 जा 25 रोको टर्म एज इस अब यह प्लस यह गरे भानी 63 यह बायरोको 63 यह 65 65 जा इस इस अब यह परि 65 ताम 65 जा 65 जा 65 जा परि दिनोमिनेटर सेम छा इनी दुटा को प्रोड़क्ट गरे भाने आउसा 4,225 परि यह यह निर जा 63 ताम 63 प्लस 16 ताम 16 यह आउसा 4,222 तेशव यह एता इक हो टाम चानी A wana कती सपूज गरे आती, B wana कती सपूज गरे आती, C wana कती सपूज गरे आती अनी यह यह जा Alzheimer inverse 1 भान चानी Sine कती को बहलुआन 90 को बहलुआन 5 बहलान 5 को बहलुआ धिस इसा ओर Proved त्यस्तर एक Q5 Find the value of each of the following बन्छा Cos, sin inverse 4.5 Plus 10 inverse 5 बन्टो बन्छा याने यो cos A plus B को जच्तो फम माद देखिन चा Cos A plus B को फम माद देखिन चा बनी cos A plus B को परूला के हो Cos A plus B minus sin A sin B त्यस्वा Cos A cos B sin A sin B अर को value थाओन विद्धिके हामी S को ब्यालो 5 आउड गरना सक्छा महिदे सपोज गाने sin inverse 4 upon 5 equals to A 10 inverse 5 upon 2 equals to B तेसो गाने 4 upon 5 equals to sin A 5 upon 2 equals to 10 B अब ख्याल गरनूँश sin A को तो ब्यालो आई शक्यो cos A को ब्यालो मजाले आउना सक्छा square root 1 minus sin square A कर साम Li simplify गरे वाने 3 upon 5 आउश cos A को ब्यालो, sin A रा cos A को आई प्यालो येदी sin B रा cos B को ब्यालो था होना बित्तिके हमी S को ब्यालो मजाले जिखना सक्छा तेसो गए ये 10 B को रिलेशन बाट sin B रा cos B को ब्यालो जिखना परने चा S माचे different technique होंचन sin B रा cos B का ब्यालो जिखना तर माचे ए उटा technique ली अजोड रास शिकाऊंँ दे शुँए जथी मेहनत गरने होंचा तेसे टिने इए टेक्निक करें तेसे टिने बाट आरो भिला परशने मेहनत गरने बने डिफरेंट बाट आरो भिला परशने यह method ले पनी होँच्छा यह method लेनी होँचा बननी चाहिए आई रिया आओना थाल चाहिए मुईले क्ये गर्च बनी cos b है मला है चाहिए cos b रो sin b को भाला हो महला चे cos b in terms of 10 b relation थाव वको बाया हो यू अला relation लाओ देछ सुना चाही cos b cos 1 upon sec b हो के रे आणि sec b b वन्या स्क्वार रूट 1 plus 10 e square b हो यह चाही cos b in terms of 10 b, किना वन्या वन्या 10 b को व्यालो दिया चाही यदि cos b को व्यालो जिखना सक्क्यों बन्या था हमी sin b को व्यालो पनि मजाले जिखना सक्क्यों સ્હરોર સ્રિસેમ સ્પી સ્હરીરુડ હ્તિ આપર્ વેલ્ય એં પલો સેલોં પ્રણેર સેને ને સ્ક્રં બલોં सेम किना वनने कोईशन ट którą पूस यह जोस्तो civ wonder chat मं लेसलाइ बने क्वीर सफ्कूस गरएसम मेशलाइ , इसलाइ प वने रख सकूस गर आशम् माइनस, sin a को ब्यालू चाहिए, sin a को ब्यालू 4 अपन 5, sin b को ब्यालू चाहिए 5 अपन 13, यहाँ चाहिए 13,5 जा 65 हुँचा, 13,5 जा 65, डिनोमिनेटर सेम चाहिए, आमी सब्ट्रेक्शन और प्रेक्शन गार्शं, lcm 65 बाऊंचा, तुबेल 3 जा 36, पो 5 जा 20, 36 मैनस 20, 16 अपन 65, अब कोस a प्लस b बनाचे हमले कती सपोज गरातिम, sin inverse, पो अपन 5 प्लस b बनाचे कती सपोज गरातिम, 10 inverse, 5 अपन 12, इकोल्स टु 16 अपन 65, यह कोईशन माचा, यह एक्सप्रेशन को ब्यालू कती हुँचा, बने ड़ा सोज यह थेओ, 16 अपन 65, this is our answer, लद्थेस्ते कोईशन मारे अफ, आर्क sin t minus r cos minus t, आमले चैं, यह को भालू find out गरना परने चा, आर्क sin t लाइ चैं, sin inverse t लेखना सकीन चा, minus r cos minus t चान, यह लाइ चैं, cos inverse minus t लेखना सकीन चा, अब, एसलाइ a z t चारे, हमी संगा योटा प्रोपर्टी चा, के बने, cos inverse minus x वन्या चैं के हो, pi minus cos inverse x हो, तेसो वाइ, cos inverse minus t को ठामा की लेखना सक्यो, pi minus cos inverse t, अब, यह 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 ब्राकेट ओपन गर सा, यानेर, minus plus minus होंच, pi सांगा चैं, negative sin आऊश, मुले, pi लाइ, अगानी लेखे, यह टर्म यह, minus minus plus होंच, cos inverse t चैं, यह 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 ब्रोपर्टी, sin inverse x plus cos inverse x कती होंच, अब, यह पड़े आचा, मामली, pi upon 2, तेसो वाइ, sin inverse t plus cos inverse t पनी, pi upon 2, यह लाइ, यह ब्रोपर्टी लागेरा, माले चां, यह प्रोप करदाईच, इप, cos inverse x plus cos inverse y equals to pi by 2, प्रोप धाट एस्तो बंच, यह यह condition होंच, यह प्रोपर्टी लेखे, cos inverse x plus cos inverse y equals to pi by 2, तेसो पची, cos inverse x equals to pi by 2, मैनस cos inverse y, अब, ख्याल गर्नोंच, आमी संगा यह ब्रोपर्टा रिलेशन छा, कुण, sin inverse x plus cos inverse x equals to pi by 2, यह यांगल चाहिं, ai वने, यह पनी ai वने पनी pi by 2 होंच, yi, yi वने पनी pi by 2 होंच, यांगल ji आए पनी pi by 2 होंच, तरह सेमा अउग परो यांगल चाहिए, तेसवाए, एदी cos वाला टम लाए उताल लोगे बनी, sin inverse x equals to pi by 2 minus cos inverse x मुधर अच, तेसवाए, pi by 2 minus cos inverse y, एदी यांगल y राखे वन्ता, यह रिलेशन बाट की बनने देख्यो, pi by 2 minus cos inverse y equals to, की बनने देख्यो, sin inverse y, तेसपच, यह टम, as it is, यह टम, sin inverse y लाए छे, cos inverse को टम मला लाई जान्च, कीना बनी, function चाहिए, same बनाउनों बननी चाहिए, यह स्लाइच चेंज गरे बनी, cos inverse equals to square root 1 minus y square, यह तो फर्मुला हो, तेसपच, टेकिं, cos on both side गर लियो बनी, cos रा, cos inverse remove, cos रा, cos inverse remove भाहाल चाहिए, x equals to square root 1 minus y square, स्कारिंग अन बोथ side गरे बनी, x square equals to 1 minus y square, अनि तेसपच, minus y square लाई चें, left hand side मला लागे बनी, x square plus y square equals to 1, this is approved, ला, युर वीडियो माँ चाहिए यह तिले, next वीडियो मा, remaining exercise complete गरने जो, ok, thanks for watching,